देश का नाम आवेगा हिजड़ों के फौज में।
गाली देने वाले जो भी हैं या इससे तुलना करने वाले हैं, वो निश्चित तौर पे वो वही है, वो वही है जो भी इस तरीके के शब्दों का उपयोग गालियों के रूप में करते हैं।
क्या? कौन कौन है?
वो गाली उनके नाम की है, उनके पहचान की।
surendra yadav के बोल रहे हैं।
गाली को तो वापस किया जाता है ना।
हम्म।
मैं, आप अगर गाली मुझे देंगे तो आपको वापस कर दी जाएगी, मैं क्यों लूं? ऐसे लोग आते कहां से हैं? वो आते कहां से हैं? वो अपनी मां के पेट से पैदा होकर के नहीं आते हैं, नहीं तो वो गालियां देते ही नहीं। इसका मतलब आप अपने मां को स्वयं गाली दे रहे हो, और स्त्रीत्व को गाली देना कितना प-, बुरा है। नंद वंश का राज्य था और वहां के सेनापति ट्रांसजेंडर थे। समझ लो कि वो अपने इतिहास को भुला रहे हैं। सेना के लोगों का इस तरीके की बात है, सेना में लोग रहे हैं। अगर आप इतिहास को प-, नहीं जानते हो तो पढ़ लो, उसके बाद समझ में आएगा कि its identity was exist in the police and each and everywhere. आप कहां संविधान को मान रहे हो? उसी प्रतिशतता को तो
संविधान बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं ये लोग।
नहीं, कभी नहीं है। ऐसे गालियां देने वाले कभी ऊपर, संविधान के बचाने की बात करना उनका एक गाली के समान है। संविधान को गाली दे रहे हैं। They are abusing our constitution. It is a very wrong thing. हिजड़ा, अ, एक फारसी वर्ड है कि, अ, पर्सन हिज्र कर रहा है, मतलब ट्रैवल कर रहा है और अपनी जेंडर आइडेंटिटी को लेकर के फाइट कर रहा है ईच एंड एवरी टाइम। और उसका इंडिया में जो कंस्ट का ये है कि वो एक लाइवलीहुड का साधन है, जीविकापार्जन का। बट the identity जो है वो ट्रांसजेंडर कॉन्स्टिट्यूशनली स्वीकार किया गया है और उसे अब्यूज करने वाला कोई भी व्यक्ति छह महीने के लिए जेल जा सकता है।
जिस बिहार सरकार में पुलिस में, पुलिस की बहाली में ट्रांसजेंडर यानी थर्ड जेंडर को आरक्षण मिलता है, उसी सरकार के एक मंत्री हैं, सहकारिता मंत्री surendra yadav, वो ट्रांसजेंडर का अपमान करते हैं, भारतीय सेना का भी अपमान करते हैं। उनका जो चार साल के लिए बहाल हो रहे हैं अग्निवीर, अग्निपथ योजना के तहत, तो कोई ट्रांसजेंडर पैदा हुआ तो उसमें उसका क्या कसूर है? उसको इस तरह से गाली क्यों दी जा रही है कि वो हिजड़ा है?
ठीक आज से साढ़े आठ साल के बाद देश का नाम आवेगा हिजड़ों के फौज में, हिजड़ों का फौज। ये मैं बोलता हूं। साढ़े आठ साल के बाद जितना पुराना पुराना सेना है वो सब रिटायर कर जाएगा। ये जो साढ़े चार साल का जो अग्निपथ वाले, अग्निवीर वाले लोग जो बहाल होंगे, इनका तो ट्रेनिंग में पूरा नहीं होगा।
हमारे साथ बात करेंगे इस मुद्दे पे reshma prasad हैं, ट्रांसजेंडर Activist हैं। बिहार सरकार के मंत्री surendra yadav अग्निवीर को कह रहे हैं हिजड़ा,
एक्चुअली में ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के बारे में लोगों की समझ ही नहीं है और लोगों ने अपने इतिहास, माइथोलॉजी, सारी चीज़ों को मतलब उनके दिमाग में है ही नहीं कि कोई ऐसी व्यवस्था रही है या है जहाँ पे ट्रांसजेंडर पहचान एग्जिस्ट करती है। और ये व्यक्ति जो भी लोग हैं इस तरीके के शब्दों का चयन करते हैं वो संविधान को मानने वाले नहीं हैं। संविधान में ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन राइट एक्ट है जिसके अनुसार अगर आप अब्यूज करते हैं तो छः महीने से लेकर के दो साल तक दंड का प्रावधान है। अब आप समझ सकते हैं कि उन्हें संविधान को नहीं मानना है। जो संविधान की संघर्ष की बात और पार्टियां और समाज समाजवाद और इन सब की बातें होती हैं वो निश्चित तौर पे उसके मानने वाले नहीं हैं। हाँ, उपयोग करने वाले हो सकते हैं क्योंकि वो आ, इसकी उपयोगिता कुछ एक अपनी भौतिक सुख सुविधाओं के लिए कर रहे हैं। अगर
नहीं, इस पे क्या कहिएगा आप जो मंत्री जी बोले हैं?
नहीं, हम मंत्री जी ही की बात नहीं कर रही हैं, ऐसे बहुत ऐसे व्यक्ति होते हैं। मतलब मैं अभी नज़दीक में आ, मैंने देखा मुख्यमंत्री के बारे में भी इसी तरीके से उपयोग किसी व्यक्तियों ने किया कि द पर्सन न्यूट्रल है और इस तरीके की बातें हैं। पहली बात तो जेंडर आइडेंटिटी और सेक्सुअलिटी को लोग समझते नहीं हैं और उसका लगातार अपमान करते हैं। वो अपने लोक लोक जो भावना है उसको भी नहीं समझते हैं। एब्यूज करना है, उनको गाली ही देना है। और गाली खास करके क्या होता है कि ट्रांसजेंडर पहचान को गाली देना। और ये पहचान तो मैं पहली बात तो जिन शब्दों का आप उपयोग कह रहे हैं कि किसी ने हिजड़ा शब्द बोला, ये शब्द का उपयोग सिर्फ जीविकोपार्जन के साधन के रूप में है। और ये पहचान से जुड़े हुए जो व्यक्ति अपने आप को मानते हैं उनका बहुत लंबा इतिहास है, हजारों साल का। आप इस धरती पे हैं, वन मिनट, आप इस धरती पे हैं, पाटलिपुत्रा नाम है जहां पे नंद वंश का साम्राज्य होता था और उसके सेनापति ट्रांसजेंडर थे।
नहीं, हम ये अब हाँ
समझ लो कि वो अपने इतिहास को भुला रहे हैं।
नंदवंश की,
हाँ, नंद वंश का राज्य था और वहां के सेनापति ट्रांसजेंडर थे। तो सोचो कि वो व्यक्ति ना पाटलिपुत्रा ना मगध की उस जो अंदर हर्ट है, हर्ट में उसके है ही नहीं। नहीं तो वो कभी इस तरीके के सोच भी नहीं सकते हैं कि ट्रांसजेंडर मुगल काल में भी उसी तरीके से एडमिनिस्ट्रेटिव वे में थे, मतलब सेना में थे। वो सिर्फ ऐसा नहीं थे, दे आ, वो जासूसी भी करते थे, वो सेना में फ्रंट वॉरियर थे। और अगर कोई हिंदू माइथोलॉजी के मानता है तो शिखंडी नाम का वॉरियर था, वो योद्धा था, जिसे आज लोग गालियों के तौर पे उपयोग करते हैं, उन्हें पता भी नहीं है। ये गाली देने वाले जो भी हैं या इससे तुलना करने वाले हैं, वो निश्चित तौर पे वो वही है, वो वही है जो भी इस तरीके के शब्दों का उपयोग गालियों के रूप में करते हैं।
क्या कौन कौन है
वो गाली उनके नाम की है, उनके पहचान की।
surendra yadav के बोल रहे हैं
मैं किसी एक व्यक्ति का नाम नहीं ले सकती, नहीं, नहीं, गाली गाली तो गाली को तो वापस किया जाता है ना।
आपका आप मतलब आप आप जिस आपका हम्म।
मैं, आप अगर गाली मुझे देंगे तो आपको वापस कर दी जाएगी, मैं क्यों लूं? मैं तो पास ऐसा हमने कोई क्राइम नहीं किया है कि मैं आपके उस गाली को रिसीव करूं।
देखिए, आप अगर अभी इसका प्रति इसका विरोध नहीं करेंगे
हाँ, हमने विरोध कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि आपको वापस कर दिया, आपको कह दिया कि you are the member of the these things.
क्या कौन थिंग्स
तब इस आइडेंटिटी को लेकर के जिस तरीके का आपका अपमानजनक रवैया है,
आप कहना चाह रहे हैं कि surendra yadav ने हिजड़ा का अपमान किया है,
निश्चित तौर पे अपमान किया है। वह ऑनलाइन मीडिया जिससे जुड़े हुए लोग हैं, मैंने देखा बहुत बड़े-बड़े इन्फ्लुएंसर रात दिन इस तरीके की गालियों का उपयोग कर रहे हैं। ऐसे लोग आते कहां से हैं? वो आते कहां से हैं? वो अपनी मां के पेट से पैदा होकर के नहीं आते हैं, नहीं तो वो गालियां देते ही नहीं, क्योंकि ये औरत पहचान के लिए संघर्ष की पहचान है कि मैं एक औरत हूं, मेरे शरीर से कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब आप अपने मां को स्वयं गाली दे रहे हो, और स्त्रीत्व को गाली देना कितना बुरा है। तो अगर हम राजनीति की बात करें तो हमें राजनीति करनी ही नहीं है, हमें तो सब सिर्फ उसकी बात करनी है कि जो समाजवाद, जो गैर बराबरी, जो भेदभाव, जिसके लिए नारे लगाते हैं हम कि इस, इसको मिटा दो और पैट्रियार्की मिटा दो, प्रतिसत्ता मिटा दो, यही तो प्रतिसत्ता है जो आप ढोते हुए आ रहे हो। आप कहां संविधान को मान रहे हो? उसी प्रतिसत्ता को तो
संविधान बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं ये लोग।
नहीं, कभी नहीं है। ऐसे गालियां देने वाले कभी संविधान के बचाने की बात करना उनका एक गाली के समान है, संविधान को गाली दे रहे हैं। They are abusing our constitution, it is a very wrong thing.
आप लोग प्राइड करके आप लोग निकालते हैं रैली।
निश्चित तौर पे ये गौरव है, मैं गौरव से हूं, मैं एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति हूं, ये मेरे लिए गर्व की बात है और मैं यहां पे एडजस्ट करती हूं।
हाँ अब हाँ हम तो देखते हैं कि अलग
You are not accepting, it's your business, ये आपका व्यवसाय हो सकता है।
surendra yadav की अपन नहीं बात करते, बार बार इस तरह से अपमानित किया जाता है।
हाँ, इस तरीके से
क्या आपको कैसा कैसा लगता है? आपको, आप तो पढ़ी लिखी पीएचडी की हुई है, लेकिन बाकी जो ट्रांसजेंडर है उनको ऐसा कर दिया, हिजड़ा कर दिया गया मंत्री के द्वारा, तो कैसा लगता है उन लोग को?
नहीं, नहीं, किसी के लगने की बात ही नहीं है। लगने की ये बात है कि उसको लगना चाहिए कि उसने जो शब्द का उपयोग किया, क्या उससे थोड़ा भी ऐसा महसूस नहीं हुआ? जो भी व्यक्ति हो, मतलब एक पॉलिटिशियन की बात नहीं है। मैं तो यही कहती हूँ, आ, मैं कविताएं भी लिखती हूँ तो उसमें लिखती हूँ, जब किसी को करना हो, मतलब इज्जत को नेस्त नाबूद, तो आप यही नाम लेके उसे पहचाने जाते हो। मतलब किसी की इज्जत को नेस्तनाबूद कियत के बात करती हो तो आप अगर किसी को कहते हो कि सेना के लोगों का इस तरीके की बात है, सेना में लोग रहे हैं, अगर आप इतिहास को नहीं जानते हो तो पढ़ लो, उसके बाद समझ में आएगा कि its identity was exist in the police and each and everywhere. और हम लोगों ने तो हाईकोर्ट से ऑर्डर करवाया सरकार से कि ट्रांसजेंडर लोगों को पुलिस में जगह चाहिए और उसके लिए रिजर्वेशन दिया बिहार सरकार ने। मैं थैंकफुल हूं बिहार सरकार का और बहुत बहुत धन्यवाद करती हूं। मैं चाहूंगी कि उस वैकेंसी को भरा जाए कि ये गाली खत्म हो जाए और ये गाली लोगों को तमाचा हो जाए कि अगर वो गाली देते हैं तो दस बार सोचेंगे कि किसको गाली दे रहे हैं, वो भी उसी तरीके से सतर्क होंगे।
अगर हिजड़ा कह के गाली दी गई है, हिजड़ा समा हम बुरा नहीं मानते, हिजड़ा मतलब किन्नर में पैदा लिए, उनका कोई कसूर नहीं है।
नहीं, किन्नर में पैदा लेने की बात ही नहीं होती। किन्नर एक पहचान है, किंतु नर मतलब कोई भी नर व्यक्ति है और अपने आप को थोड़ा महसूस करते हैं कि मैं इस नर पहचान को किनारे रख दूं और मैं अपने आप को औरत होके सामने लाऊं या स्वयं की पहचान वैसे ही रखूं और आप, ये मेरे ऊपर आधारित करता है, तो ये बातों को कौन समझेगा और समझाएगा?
हम्म।
ये सबसे बड़ी बात है। और इसी को नहीं समझने से वो गालियां दे रहे हैं, वो गालियों का बाजार कर रहे हैं। और आज तो साहित्य से लेकर के हर जगह विमर्श गालियों का हो रहा है। मैंने कहा कि आप स्त्रीत्व को क्यों गाली दे रहे हो? ये स्त्री स्त्रैण भाव और स्त्रीत्व का संघर्ष है।
तो ऐसा कौन सा काम है जो वो वो नहीं कर सकता जो मंत्री जी इस तरह से गाली दे रहे हैं?
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, आईएएस हैं, सभी लोग यहाँ पे हैं, सारे लोग यहाँ पे मौजूद हैं और अच्छी पहचान के साथ में हैं। उनका इंटेलेक्चुअल बेस है, बुद्धिजीवी वर्ग से आते हैं। जितने ये पॉलिटिशियन साथी जो लोग हैं वो या तो उनके बारे में पढ़ते लिखते समझते नहीं है, तो सामाजिकता को देख लेना चाहिए। अगर वो नहीं पढ़ सकते हैं, वो इस सामाजिकता को लेकर के उनका अगर जीवन में कुछ भी वास्ता नहीं है, तो सिर्फ एक वास्ते से नहीं देखें कि सिर्फ वो बधाई बस्ती तक ही सीमित है।
अच्छा, ये हिजड़ा होता क्या है बता दीजिए आप लोगों को,
वो नहीं, मैं तो यही बताऊंगी।
जि, जिसको गाली के रूप में लोग।
नहीं, हिजड़ा एक फारसी वर्ड है कि पर्सन हिज्र कर रहा है, मतलब ट्रैवल कर रहा है और अपनी जेंडर आइडेंटिटी को लेकर के फाइट कर रहा है ईच एंड एवरी टाइम। और उसका इंडिया में जो का ये है कि वो एक लाइवलीहुड का साधन है, जीविकापार्जन का। बट द आइडेंटिटी जो है वो ट्रांसजेंडर कॉन्स्टिट्यूशनली स्वीकार किया गया है और उसे ये अब्यूज करने वाला कोई भी व्यक्ति छह महीने के लिए जेल जा सकता है। कि मैं एक, मान लो कि आप पुरुष हो और अपने आप को स्त्री जैसा सामने ले आते हो, you are a trans person. अगर आप मान लो कि you are a female person and you are coming out as a male person, एक आदमी के तौर से सामने आ रहे हो, you are a trans person.
अच्छा, ये L G B T Q जो है उसका फुल फॉर्म बता दीजिए।
हाँ, lesbian, gay, bisexual, transgender, intersex, queer, मतलब जेंडर आइडेंटिटी जो है वो अड़सठ तरीके की है, सेक्सुअलिटी पचपन तरीके की है। लेकिन हम इन तरीकों से ज्यादा गालियों के तरीकों पे जा रही हैं कि हर एक दिन देखो, मतलब अभी मैंने देखा कि एक गाली चल रही थी गाने के फ्रेम में और उसे कुछ एक पॉलिटिशियन के आसपास में की जा रही थी और वो स्त्रीत्व की गाली थी। मतलब एक महिला सदृश पहचान की संघ जीवन की गाली थी और उस गाली को एंजॉय कर रहे थे ईच एंड एवरी पर्सन। और उसको जब हमने विरोध किया, उसे कहा गया कि ये सांस्कृतिक है। सांस्कृतिक स्थितियों में तो सती प्रथा भी थी, अपना लो, वापस ला लो, मारो सबको, जिंदगियां खत्म कर दो। ये अपमानजनक व्यवहार कभी बर्दाश्त नहीं है।
चलिए, तो रेशमा पर, डॉक्टर reshma prasad जी हैं, ट्रांसजेंडर Activist हैं। जो surendra yadav जिस तरह का बयान दिए हैं ट्रांसजेंडर के लिए, वो मानवता को कलंकित करने वाला है। इस तरह का बयान नहीं आना चाहिए। कोई दलित घर में पैदा लिया तो उसको दलित कह के उसकी जाति से गाली देंगे, कोई ट्रांसजेंडर में पैदा लिया तो उसको उसके जेंडर को लेके गाली देंगे, कोई यादव समाज में पैदा लिया तो उसको पैंसठ कह के गाली देंगे। इस तरह की भाषा, इस तरह का व्यवहार कतई बर्दाश्त करने के लायक नहीं है। तो reshma prasad जी का भी इसी तरह का कहना। आपका क्या कहना है, प्रतिक्रिया दीजिए कमेंट बॉक्स में। फेसबुक वीडियो देख रहे हैं, पेज को लाइक फॉलो नहीं किया कर लीजिए। यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइबर नहीं है तो घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।